गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम तो आर क्लास, तोड़े वी आर गॉइंग तो डिस्कुस अबार क्लास फिप्ट चैप्टर नमबर सेवन, वू विल प्ले विद मी, आज अपन रस्तान गोडगी कखसा पाँच का साथवां पार्ट जिसका टाइटल है, वू विल प्ले विद मी, यानि मेरे साथ कौन खेलेगा, इस चैप्टर को आपन पढ़ेंगे, जिसमें एक स्टुडेंट की कहानी है, आपके जैसा ही एक स्टुडेंट है, जिसकी स्टोरी है, देखो, वू विल प्ले विद मी, वू का मतलब है कौन, प्ले का मतलब आपको पताईए, खेलना, विद का मतलब साथ में, मी का मतलब मेरे, यानि मेरे साथ कौन खेलेगा, वू वू यू लाइक मोर, तुड़ी और तुपले, अब देखो भी, आप सबसे ज़्यादा पसंद क्या करते हो, वू वू लाइक मोर, यानि आपको ज़्यादा पसंद क्या है, तुड़ी पढ़ाई करना और तुपले, या खेलना, ज़्यादा पसंद क्या है, खेलना, प बढ़ाई भी होना ची, what will happen if you spend all your time on playing and don't study, what will happen, यानि क्या होगा, if, यानि यदि, you spend, आप बिताओ, all of your time, आपका पूरा समय, अपना पूरा समय आप बितादो, on playing, खेलने में and don't study, और बिल्कुल पढ़ाई नहीं करो, तो क्या होगा, अगर आप अपना पूरा का पूरा समय, खेलने में बितादो, और पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं करो, तो क्या होगा, पता ना, very good, बड़े समझदार बच्चे हो, चलो अब अपने स्टोरी सुरू करतें देखो, this is a story, यानि यह एक कहानी है, about a boy, किसके बारे में, about, about का मतलब, बारे में, a boy, boy का मतलब, बालक के, who, who का मतलब, जो, does not like, पसंद नहीं करता, to study, पढ़ना, at all, बिल्कुल भी, यह एक ऐसे बालक की कहानी है, जो की पढ़ाई को बिल्कुल भी पसंद, नहीं करता, all day, he meets some creatures, all day, यानि, sorry, one day, एक दिन, he meets, वो मिलता है, some, कुछ creatures, यानि, जानवरों से, and then, और उसके बाद, he changes, वो बदल जाता है, एक दिन, वो, कुछ जानवरों से मिलता है, और वो बदल जाता है, वो अपने आपको क्यों बदलता है, क्या कारण है, let's find out, let's, यानि, आओ find out का मतलब, खोजें, दून्डें, जाने, आओ जाने, ऐसा कौन सा कारण है, जिससे कि वो अपने आपको बदल लेता है, तो देख ये स्टोरी है, दिस इस रोहित, यह जो काहनी है, ये किस कि 魚 है, रोहितन की काहनी है, यह देखो ये रोहितन का जो बच्चा बेंच के अपर बैठा हुआ है, बेंच के पास में किया रखा है? डस्ट पीन, आप भी डस्ट पीन का यूजज करते हुना, कोई भी टॉपी का रेपर है, बिस्कित का रेपर है या कोई भी काघजगा, कोई भी कच्रा है वह अब अबन Pheadice स्क्रीन में डालते हैं तो देखो, RoitBench भी बेंच भी बैठा है अब देखो, Roit क्या करता है He does not like his studies इसको अपनी पढ़ाई पसंद नहीं है के सभी मेत्र गो टू स्कूल विद्या ले जाते हैं डेली हमेशा but he doesn't go there लेकिन वो स्कूल नहीं जाता उसके सारे फ्रेंड्स हमेशा स्कूल जाते हैं लेकिन वो रोहित स्कूल नहीं जाता he wonders here and there he wonders wonders और उसका मतलुक बेकार में घूमना here, यहाँ and there और वहाँ वो इधर उधर बेकार में घूमता रहता है one day he goes to the garden one day यानि एक दिन he goes जाता है to the garden एक बगीचे में near his home अपने घर के पास उसके घर के पास में एक बगीचे होता है एक दिन वो उस बगीचे में जाता है यह देखो उस बगीचे काई सीन है, यह फूल लगे हुए है, मैंच लगे हुए है he finds no other children in the garden, he finds no other children in the garden उसको बगीचे में दूसरे कोई भी बच्चे नहीं मिलते हैं to play with जो कि उसके साथ केल सकें जब वो गार्डन में जाता है, बगीचे में जाता है तो उसको कोई भी बच्चा नहीं मिलता है जो कि उसके साथ केल सके he sits on a bench और वो क्या करता है, बैट जाता है on a bench, एक bench के उपर under the big banyan tree एक बड़े से banyan tree यानि भरकत के पेड़ के नीचे एक bench लगी होती है, ये bench है और इस bench के उपर बैट जाता है after some time, कुछ समय बाद, he notices, यानि वो देखता है, अपिकोक, एक more को, जो कि क्या करता है, dancing, यानि नाच रहा होता है, कुछ समय बाद, वो एक more को देखता है, जो कि नाच रहा है, near the flower bed, near यानि पास में the flower bed, यानि फूलों की जो बेल है, फूलों की जो लता है, उसके पास में वो नाच रहा है, रोहित walks to the peacock, and says to him, अब रोहित जो है, वो पिकोक के पास जाता है, more के पास जाता है, and says, और उससे कहता है, विकोक से, more से, will you play with me, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे, ये देखो, ये रोहित जो है, ये रोहित आगया, ये more जो है नाच रहा है, इस more के पास आके इस से कहरा है, कि क्या तुम मेरे साथ खेलोगे, the peacock says, more क्या कहता है, more क्या कहता देखो, I am busy, मैं अभी busy हूँ, मैं अभी best हूँ, I am dancing, मैं नाच रहा हूँ, so I cannot play with you, इसलिए मै तुम्हारे साथ नहीं कहल सकता, अभी मैं नाच रहा हूँ, इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं कहल सकता, then Royd meets a dog, और उसके बाद रोहित मिलता है किस से, a dog, ये एक कुट्टे से, he asks him, अब रोहित उससे कुट्टे से पूचता है, will you play with me, क्या तुम मेरे साथ खेलोगे, सबसे पहले, Royd ने किस से पूचा, मोर से पूचा, कि भी क्या तुम मेरे साथ कहलोगे, लेकिन मोर ने क्या का, कि मैं नाच रहा हूँ, बीजी हूँ, मैं तुम्हारे साथ नहीं कहल सकता, फिर कुट्टे से का, तो कुट्टा क्या कहता है, वापस देखो, the dog says, यानि कुट और साउस, अपने मालिक के घर की, भी मैं अपने मालिक के घर की देखवाल कर रहा हूँ, so I cannot play with you, इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं कहल सकता, तो देखो, पहले मोर ने मना किया, अब गुट्टे ने भी मना कर दिया, he happens to see a parrot, crow, sparrow and horse, और इसी परकार से जो है, वो आगे जाता है, इसको एक दोता मिलता है, उसके कोवा मिलता है, चिडिया मिलती है, और और से घोड़ा भी मिलता है, he asked them the same question, और वो सभी से वही प्रस्न पूचता है, कौन सा प्रस्न, सबसे क्या प्रस्न पूचता है वो, will you play with me, क्या तुम मेरे साथ के लोगी, अब देखो सारे کی answer देते है, we are busy, यानि हम क्या है, busy है, and we have many things to do, हमें बहुत सारा काम करना है, many things यानि बहुत सारा काम करना है to do करने के लिए हमारे पास बहुत सारा कार्ज है करने के लिए we cannot play with you हम आप के साथ नहीं कैल सकते हैं तुम्हार워서 नहीं कहल सकते संब नहीं उक्तर दिया अमेगो सबने उसको क्या जवाब दिया कि हम सब क्या है बीजी हैं हमार पास बहुत सारे काम करने के लिए इसलिए हम तुम्हार साथ नहीं कहल सकते। इस से चैनि इस बात से चैनि इसका बहुत जादा असर हुआ, प्रभाव पढ़ा पधा। ओन रोईद, रोईद पर, रोईद पर इस बात का बहुत ज्यादा प्रभाव पढ़ा, He says to himself, अब उसने अपने आप से कहा, All of them are busy, तुम सभी क्या हो, busy हो, All of them are busy, यहनि उन में से सभी लोग ग्रस्त है, They are doing something, वो कुछ कर रहे हैं, It's only I who am not working, और केवल, it's only I यानि सिर्फ मैं ही हूँ who am not working जो की काम नहीं कर रहा हूँ बागी सारे लोग काम कर रहे हैं सब लोग बीजी हैं लेकिन एक मैं ही हूँ जो की काम नहीं कर रहा हूँ Now I will also do my work and keep myself busy Now यानि अब I will also do my work मैं भी अपना काम करूँगा and keep myself busy और अपने आपको busy रखूँगा अव्यस्त रखूँगा I will give up my laziness I will यानि मैं छोड़ दूँगा give up, give up का मतलब होता है छोड़ देना my laziness यानि I'll see fun मैं अपना I'll see fun छोड़ दूँगा I'll see fun He returns home and decides to go to school daily और अब वो वहां से वापस घर लोड़ता है और decides यानि तेह करनेता है to go to school school जाने का डेली यानि हमेशा अब रोहित वापस आकर यह तेह करता है कि वो भी हमेशा school जाएगा He starts studying attentively He starts यानि वो शुरू कर देता है studying पढ़ना attentively यानि बड़े ध्यान से and completes और पूरा करता है His homework also अपना ग्रहकारी भी जो भी उसको homework मिलता है teacher जो homework देते हैं वो homework भी पूरा करता है He learns his lessons regularly He learns learns का मतलब याद करना सीखना वो हमेशा सीखता है learn करता है His lessons अपने पार्थों को regularly यानि नयमित रूप से in the evening और साम के समय He goes to the playground वो मैदान में जाता है and finds his friends there और उसको वहाँ उसके मित्र मिल जाते हैं He plays with them वो उसके साथ खेलता है for about an hour लगबग एक गंटे तक अब देखो दिन में स्कूल जाता है वापसा के अपना काम करता है और साम किसमे मैदान में खेलने के लिए चला जाता है जहांकि उसको उसके दोस्त मिलते हैं और लगबग एक गंटे तक वो वहाँ पर खेलते हैं after returning home अब घर लोट में के बात क्या करते हैं देखो He takes his dinner वो अपना dinner करता है यानि साम का बोजन करता है then revise और उसके बाद revise revises का मतलब क्या है फिर से revise करना याद करना दोहरान करना किस चीज़ का what he studied at school भी स्कूल में उसने क्या पढ़ा वो सारी सारी चीज़ें क्या करता है वो dinner के बाद वापस revise करता है अब देखो रोईत क्या था पहले उसका routine क्या था स्कूल नहीं जाता था दूरुदूर बटकता था गुमता था लेकिन जब सभी ने उसको मना कर दिया खेलने के लिए तो उसको भी लगा कि मुझे भी अपना काम करना चाहिए और वो रोज स्कूल जाने लगा अब स्कूल जाने के बाद उसका routine क्या हुआ देखो जैसे ही स्कूल से घर आता जैले अपना काम पूरा करता और काम पूरा करने के बाद साम के समय एक गंटे तक खेलने के लिए जाता और वापस आके डिनर करने के बाद यानि भोजन करने के बाद वो वापस जो भी उसको स्कूल में पढ़ाया गया था उसको वापस revise करता यानि फिर से उसका दोरान करने लगा विद इस चैंज इन इस बीहेवियर और उसके बीहेवियर का मतलब होता है वहवार उसका जो यह वहवार था इस वहवार में इस परकार का बतलाव जो है is now liked by everyone is now liked यानि अब पसंद किया जाने लगा by everyone हर किसी के दोरा सब लोग अब उसके वैवार को पसंद करने लगे यहाब भी एकर पढ़ोगे तो सब के लाट ले बनोगे सब लोग आपको प्रेम करेंगे चाहेंगे कि भी बच्चा पढ़ रहा है बेटी पढ़ रही है इस तरीके से आपको दिनियमित रूप से अपने पढ़ाई को continue करना है His teachers praise Him His teachers यानि उसके teachers जो दे सिखसक जो दे praise Praise का मतलब होता है प्रसंसा करना Him उसकी उसके teacher भी उसकी प्रसंसा करते थे पीट थप थपाते थे सापासी देते थे For His punctuality punctuality का मतलब होता है नियमित रूप से काम करना उसके पॉंक्चुलिटी के लिए टीचर भी उनके पीड तपतपाते थे, सापासी देते थे And his parents feel proud of him और उसके parents यानि उसके जो मम्मी पापा थे वो feel यानि मैसूस करते थे proud यानि गारू ओन ही मुश्पर उसके parents उसके मम्मी पापा उस पर गरु मैसुस करते थे कि भी हमारा बेटा बहुत प्यारा है बहुत लाडला है उसी फरकार से आप भी जो भी बेटा या बेती हो अपने पेरेंट्स के लिए बहुत लाडले हो तो आपको भी ऐसे खाम करने चाहिए जिन से कि आपके उपर भी आपके parents proud करें गर feel कर सके I hope आपको ये chapter समझ में आया होगा इसको एक बार book में वापस read करें जो भी नहीं पढ़ने मारा उसको दुबारा सुने और बार बार practice करें थाकि आप आसानी से किताब बढ़नी भी सीख जाएंगे और इसको अच्छी तरीके से समझ लेंगे अब आपको अपने note book में लिखना है और इसके साथ साथ आपको learn भी करना है यह सारी spelling learn करनी है और इनका meaning भी learn करना है कि इनका मतलब क्या होता है इसके साथ आज के session को यहीं सवाप्त करते है Thank you जै हिन जै भारत